स्थित्या संब्ली हुई थी और फिर एक कोरोना की दूसरी वेव तुफान बनकर आ गई जो पीड़ा आपने सही है जो पीड़ा आप सह रहे हैं उसका मुझे पूरा एसास है जिन लोगों ने बीते दिनों में अपनों को खोया है मैं सभी देशवास्चों की तरफ से उनके प्रती संबेदनाई व्यक्त करता हूँ परिवार के एक सदस्य के रूप में मैं आपके दुख में शामिल हूँ चुनोती बड़ी है लेकिन हमें मिलकर अपने संकल्प अपने होसले और तैयारी के साथ इसको पार करना है साथियों अपनी बात को विस्तार देने से पहले मैं देश के सभी डॉक्टरों मेडिकल स्टाप, पेरा मेडिकल स्टाप, हमारे सभी सभाई कर्मचारी भाई भेन, हमारे एंबुलेंस के ड्राइवर्स, हमारे सुरक्षाबल, पुलीस कर्मी, सभी की सराना करूंगा आपने कोरोना की पहले वेव में भी अपना जीवन दाव पर रगा कर लोगों को बचाया था आज आप फिर इस संकट में अपने परिवार, अपने सूख, अपनी चिंता छोड़कर दूसरों का जीवन बचाने में दिन रात जुटे हुए हैं साथियों, हमारे सास्त्रों में कहा गया है, ताज्यम न धैरियम, विदुरे अपिकाले, अर्थात, कठीन से कठीन समय में भी हमें धैरिय नहीं खोना चाहिए किसी भी परिस्तिती से निपटने के लिए, हम सही नेड़े लें, सही दिशा में प्रहास करें, तभी हम विजय हासिल कर सकते हैं इसी मंत्र को सामने रख कर, आज देश दिन रात काम कर रहा है बीते कुछ दिनों में, जो फैसले लिए गए हैं, जो कदम उठाए गए हैं, वो स्थिती को तेजी से सुधारेंगे इस बार, कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में, आक्सिजन की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी है इस विशे पर, तेजी से, और पूरी सम्वेदन सिल्टा के साथ, काम किया जा रहा है केंद्र सरकार, राज्य सरकारें, प्राइवेट सेक्टर, सभी की पूरी कोशिश है कि हर जरुवत मन को आक्सिजन मिले आक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी, कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं राज्यों में नए आक्सिजन प्लांट्स हो, एक लाग नए सिलिंडर पहुचाने हो और द्योगिक इकायों में इस्तिमाल हो रही आक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो आक्सिजन रेल हो, हर प्रयास किया जा रहा है साथियों, इस बार जैसे ही करोना के केस बढ़े, देश के फार्मा सेक्टर ने दवाईयों का उत्पादन और बढ़ा दिया है आज जन्वरी फर्वरी की तुलना में, देश में कई गुना ज्यादा दवाईयों का प्रोडक्शन हो रहा है इसे अभी और तेज किया जा रहा है कल भी मेरी देश की फार्मा इंडस्टरी के बड़े जो प्रमुक लोग हैं, उसके जो एक्सपर्ट लोग हैं उनसे बहुत लंबी चर्चा हुई है प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हर तरीके से दवाई कंपनियां की मदद ली जा रही है हम सौगपागे साली हैं कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईय बनाता है इसके साथ ही अस्पतालों में बेड की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है कुछ फहरों में ज़्यादा डिमांड को देखते हुए विशेश और विशाल कोविर होस्पिटल बनाए जा रहे हैं साथ्वा पिछले बर्ष जब देश ने कोरोना के कुछ ही मरीज सामने आये थे उसी समय भारत में कोरोना वाईरस के खिलाब प्रभावी वैक्सिन के लिए काम शुरू कर दिया था हमारे वैज्यानिकों ने दिन रात एक करके बहुत कम समय में देश वाच्चों के लिए वैक्सिन्स विख्षिच किये हैं आज दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सिन भारत में है भारत की कोल्ट चेन व्यवस्ता के अनुकुल वैक्सिन हमारे पास है इस प्रयास में हमारे प्राविट सेक्टर ने इनोवेशन और एंटरप्राइज की भावना का बहतरीन प्रदशन किया है वैक्षिन की एप्रूवल्स और रेगुलेटरी प्रोसेस को फास्ट ट्रेक पर रखने के साथ ही सभी साइन्टिफिक और रेगुलेटरी मदद को बढ़ाया गया है यह एक टीव एफट है जिसके कारण हमारा भारत दो मेड इन इंडिया वैक्षिन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभ्यान सुरू कर पाया टीका करण के पहले चरण से ही गती के साथ ही इस बात पर जोर दिया गया कि जादा से जादा छेतों तक जरुरत मन लोगों तक वैक्षिन पहुँचे दुनिया में सबसे तेजी से भारत में पहले दस करोड फिर ग्यारा करोड और बारा करोड वैक्षिन डोस दिये गए हैं आज करोड़ा से इस लड़ाई में हमें होसला मिलता है कि हमारे हेल्थ केर वर्कर्स, फरंट लाइन करोड़ा वारियर्स और सीनियर सिटिजन्स के एक बड़े हिस्से को वैक्षिन का लाब मिल चुका है साथियों, कल ही वैक्षिन को लेकर हुए एक और अहम फैसला भी हमने किया है एक मई के बाद से अठारा वर्स की उपर के किसी भी व्यक्ति को वैक्षिनेट किया जा सकेगा अब भारत में जो वैक्षिन बनेगी उसका आधा हिस्सा सीधे राज्यों और अस्पतालों को भी मिलेगा इस बीच गरीबों, बुजर्गों, निब्ने मद्यमबर के लोग, मद्यमबर के लोग 45 वर्स की आयू के उपर के व्यक्तियों के लिए केंद्र सरकार का जो वैक्षिन कारेकम चल रहा है वो भी उतनी ही तेजी से जारी रहेगा पहले की तरह ही सरकारी अस्पतालों में मुक्त वैक्षिन मिलती रहेगी जिसका फाइदा, जैसा मैंने कहा, हमारे गरी परिवार हो, हमारे मद्यमबर, निम्मद्यमबर के परिवार हो वो उनका लाब उठा सकेंगे साथियों, हम सभी का प्रयास जीवन बचाने के लिए है और जीवन बचाने के लिए तो है ही प्रयास से भी यह है कि आर्थिक गतिविधियां और आजिवी का कम से कम प्रभावितों प्रयास का तरीका यही रखा जाए वैक्सिनेशन को अठारा वर्ष की आयू के उपर के लोगों के लिए ओपन करने से शहरों में जो हमारे वर्कफोर्स हैं उसे तेजी से वैक्सिन उपलब्द होगी राज्यों और केंद्र सरकारे के प्रयासों से स्रमीकों को भी तेजी से वैक्सिन मिले लगेगी मेरा राज्य प्रशासन से आग्रह है कि वो स्रमीकों का भरोसा जगाएं रखे उनसे आग्रह करे कि वो जहां है वही रहे राज्यों द्वारा दिया गया ये भरोसा उनकी बहुत मदद करेगा कि वो जी सहर में है वही पर अगले कुछ दिनों में वैक्सिन भी लगेगी और उनका काम भी बंद नहीं होगा साथियों पिछली बार जो परिस्थित्यां थी वो अभी से काफी बिल्ण थी तब हमारे पास इस वैस्विक महामारी से लड़ने के लिए कोरोना स्पेसिफिक मेडिकल इंफा सक्टर नहीं था आप याद करिये देश की क्या स्थित्य थी कोरोना टेस्टिंग के लिए परियाप्त लैब नहीं पी-पी-ई का कोई प्रोडोक्षन नहीं हमारे पास इस बिमारी के ट्रिट्मेंट के लिए कोई खास जानकारी भी नहीं लेकिन बहुत ही कम समय में हमने इन चीजों में सुधार किया आज हमारे डॉक्टरों ने कोरोना के इलाज की बहुत ही अच्छी एक्सपरटीज हासिल कर ली हैं वो जादा से जादा जीवन बचा रहे हैं आज हमारे पास बड़ी मात्रा में पी-पी-ई कीट्स हैं लैप्स का बड़ा नेटवर्ग हैं और हम लोग टेस्टिंग की सुविदा को निरंतर बढ़ा रहे हैं साथियों देश ने कोरोना के खिलाब अब तक बहुत मजबूती से और बहुत धैरिय से लड़ाई लड़ी हैं इसका स्रे आप सभी को सभी देश वाच्यों को ही जाता है अनुशाचन और धैरिय के साथ कोरोना से लड़ते हुए आप देश को यहां तक लाए हैं मुझे विश्वास है जन भागिदारी की ताकत से हम कोरोना के इस तुफान को भी परास्त कर पाएंगे आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि कैसे कई लोग कई सामाजिक संस्ताएं जरूरत मंदों तक मदद पहुँचाने में दिन रात जुटे हैं दवाई पहुचाना हो खाने या रहने की विवस्ता करनी हो लोग पूरे मनोयोक के साथ काम कर रहे हैं मैं इन सभी के सेवा भाव को आदर पुर्वक नमन करता हूँ और देशवास्यों से अपिल करता हूँ कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देशवासी आगे आएं और जरूरत मंदों तक मदद पहुचाएं समाज के पुर्शार्थ और सेवा के संकर्प से ही हम ये लड़ाई जीत पाएंगे मेरा युवा साथियों से अनुरोध है कि वो अपनी सोसाइटी में मौले में एपार्टमेंट्स में छोटी-छोटी कमीटियां बनाकर कोवेड अनुसासन पालन करवाने में मदद करें हम ऐसा करेंगे तो सरकारों को न कभी कंट्रेन्मेंट जोन लगाने की ज़रूद पढ़ेगी न कर्भी लगाने की ज़रूद पढ़ेगी और लोगडाउन का तो सवाली नहीं उड़ता है स्वच्छता अभियान के समय देश में जागरुकता फैलाने के लिए मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद कि दी छोटे-छोटे बालक पाँचवी, साथवी, आँचवी, दसवी पर पढ़ने वाले उन्होंने घर के लोगों को समझाया था मनाया था उन्होंने बड़ों को भी स्वच्छता का संदेश दिया था आज मैं फिर अपने बाल मित्रों से एक बात विशेश तोड़ पर कहना चाहता हूँ मेरे बाल मित्र गर में ऐसा माहुर बनाईए कि बीना काम, बीना काराण घर के लोग गर से बाहर न निकले आपकी जीत बहुत बड़ा प्रणा मिला सकती है प्रचार माध्यमों से भी मेरी प्रार्थना है कि ऐसे संकट की घरी में वो लोगों को सतर्क और जागरुक करने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं उसे और बढ़ाएं इसके साथ ही इसके लिए भी काम करें कम हो सके लोग अफ़ा और ब्रह्म में ना आए साथियों आज की स्थिती में हमें देश को लोगडाउन से बचाना है मैं राज्यों से भी अनुरोद करूँगा कि वो लोगडाउन को अंतिम विकल्प के रुप में ही इस्तेमाल करें लोगडाउन से बचने की भरपूर कोशिश करनी है और माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर ही ध्यान केंद्रित करना है हम अपनी अर्थववस्ता की सहथ भी सुधारेंगे और देश वाचियों की सहथ का भी ध्यान रखेंगे साथियों आज नवरात्री का आखरी दीन है कल राम नहुमी है और मर्यादा पुर्षोतम स्री राम का हम सभी को यही संदेश है कि हम मर्यादाओं का पालन करें कोरोना के इस संकटकाल में कोरोना के बचने के जो भी उपाय है कुपिया करके उनका पालन शत प्रतिशत करिए दवाई भी कड़ाई भी इस मंत्र को कभी भी भूलना नहीं है यह मंत्र जरूरी है वैक्सिन के बाद भी जरूरी है रमजान के पवित्र महने का भी आज सात्मा दीन है रमजान हमें धैरिय, आत्मसैयम और अनुशाचन की सीख देता है कोरोना के खिलाप जंग जीतने के लिए अनुशाचन भी उसकी भी उतनी ही जरूरत है जब जरूरत हो तभी बाहर निकले, कोविड अनुशाचन का पूरा पालन करे मेरा आप सभी से यही आगर हैं, मैं आपको फिर यह भरोसा देता हूँ आपके इस साहस, धैरिय और अनुशाचन के साथ जूड़कर आज जो परिस्तिया हैं, उन्हें बदलने में देश कोई कोई कसर नहीं छोड़ेगा आप सभी स्वस्त रहें, आपका परिवार स्वस्त रहें, इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समात्र करता हूँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो प्रधान मंत्री नरेंद मोधी का राष्ट के नाम संबोधन बहुत एहम था कोविट की इस वक्त के परिस्तितियों के बीच प्रधान मंत्री आज आये और उन्हें ने राष्ट को संबोधित किया और देश को भरोसा दिलाया कि जन भागेदारी से करोना की ये जो दूसरी वेव है